Hey students, welcome to our channel Learn from Experts. Hope you are doing well. तो इस वीडियो में हम physical and chemical changes का सेकंड पार्ट कवर करेंगे। इसके फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था basics of physical and chemical changes. तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो सबसे पहले वो जाके देखें आई बटन पे क्लिक करके। तो इस पार्ट में हम Chemical changes को और डिटेल में देखेंगे। इसके अंदर हम जानेंगे what is rusting, what is Galvanisation और, और भी बहुत कुछ। इस पार्ट में हम physical and chemical changes को कंप्लीट कर लेंगे, तो एंड तक जरूर देखिएगा। I am Ayush Agarwal, so let's get started. तो हमेशा की तरह अपने टॉपिक पे आने से पहले हम पहले का रिवाइज कर लेते हैं। लास्ट वीडियो हमने देखा था what is physical change. क्या बता सकते हैं? Physical change is a change in physical properties. और physical प्रॉपर्टीज क्या होती है? साइज, कलर, स्टेट, शेप। ठीक है, वेरी गुड। साथ में हमने पढ़ा था examples ऑफ chemical change. मैंने प्रीवियस वीडियो में आपसे डिस्कस किया था कि अब आपको अपने आसपास की चीज़ों को कैटेगराइज करना है physical और chemical changes में। तो अब आपके पास काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स आ गए होंगे Chemical changes के। कमेंट सेक्शन में कुछ शेयर कर सकते हैं। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। दूध से दही बनना, पेपर से राख बनना, ये सब क्या होते हैं? Chemical changes. ऑल राइट, तो चलिए अब हम आज के अपने टॉपिक पे आते हैं। तो इसमें हम बात करेंगे कि what is rusting, जंग लगना क्या होता है, क्या ये Chemical change है। उससे पहले मुझे बताइए कि आपने rusting कहाँ देखी है। देखो, मैंने तो अक्सर अपने गेट पे देखी है, कूलर पे देखी है, या फिर टूल्स जो हमारे होते हैं उनके, उन पे देखी है। होपफुली आपने भी इन जगहों पे ज़रूर देखी होगी rusting. Rusting में क्या होता है, जैसे कि आप फर्स्ट पिक्चर में देख सकते हैं कि जो लोहे का कलर होता है वो कुछ ब्राउनिश रेडिश हो जाता है, है ना। तो आपको क्या लगता है, इस rusting का Chemical change? बिल्कुल ये Chemical change है। आज के हम टॉपिक में देखेंगे Chemical changes कहाँ कहाँ और पाए जाते हैं, जैसे कि rusting of iron, burning of wood. हमारे पाचन क्रिया में भी Chemical change होता है। उसी तरह खाना पकना भी एक Chemical change है। लास्ट वीडियो में हमने देखा था fireworks is also chemical change, आपको याद है? Very good. इस वीडियो में हम विनेगर और बेकिंग सोडा का मिक्सचर के बारे में भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं what is rusting. तो बड़ा ही बेसिक सा क्वेश्चन मुझे बताओ कि on which material does rusting occur, कौन से मटेरियल पे जंग लगती है? एब्सोल्युटली it is iron. लोहे पर ही हमें ज्यादातर जंग देखने को मिलती है। तो क्या आप मुझे सोच के बता सकते हो कि कौन-कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होंगे जंग लगने के? देखो, मैंने तो देखा है कि अक्सर पानी की वजह से ही जंग लगती है, है ना। जैसे हमारा कूलर हो गया या फिर हमारा गेट हो गया, पानी के कॉन्टेक्ट में आके इनमें जंग लगती है। लेकिन एक फैक्टर और rusting के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और उसके बिना rusting नहीं हो सकती। क्या आप जानना चाहते हैं वो क्या है? तो चलिए देखते हैं what is rusting. The process of rusting can be represented by the following equation. ये इक्वेशन ध्यान से देखना। Iron in the presence of oxygen and water gives rust. और रस्ट को Chemistry की भाषा में क्या कहते हैं? Iron oxide. As you can see here, for rusting the presence of both oxygen water is essential. लेकिन हमें कैसे पता कि दोनों जरूरी हैं? क्या सिर्फ वाटर से rusting नहीं हो सकती? तो इसको पता करने के लिए हम करेंगे एक एक्सपेरिमेंट। हमने तीन ट्यूब ली और पहले ट्यूब में हमने कील को पानी और एयर में रखा, तो आप क्या देख सकते हैं, यहाँ पे rusting हो गई। फिर सेकंड ट्यूब में हमने एयर को हटा दिया और बॉइल्ड वाटर में कील को रखा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी rusting नहीं हुई।
फिर थर्ड ट्यूब में हमने बिल्कुल पानी को हटा दिया और सिर्फ ड्राई एयर रखी।
तब भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी rusting नहीं हुई है। तो इस एक्टिविटी से एक बात तो क्लियर है कि सिर्फ वाटर और सिर्फ एयर से Rusting नहीं हो सकती। There must be the presence of both oxygen and water. Alright, have you understood? Very good. अब आपको पता है कि जंग लगने से खराब हो जाता है, जैसे गेट है तो वो गल जाता है, जैसे कूलर बॉडी है तो वो भी गल जाती है। तो आपने देखा होगा कि हम rusting को रोकने के लिए क्या करते हैं, हम लोग जनरली उस पर पेंट अप्लाई कर देते हैं। उससे क्या होता है, आयरन के ऊपर एक लेयर जम जाती है पेंट की, जिससे वो वाटर के और एयर के कॉन्टेक्ट में इतनी आसानी से नहीं आता। लेकिन ये भी इतना इफेक्टिव मेथड नहीं है, इसके बावजूद भी rusting होती है। तो क्या कोई और मेथड है इस rusting को रोकने के लिए? क्योंकि आप जानते होंगे जो भी हमारे ब्रिजेस होते हैं वो भी आयरन से बने होते हैं और वो भी नदी के ऊपर होते हैं, तो उसमें भी लगातार वाटर और एयर का कॉन्टेक्ट रहता है। अगर हमारे ब्रिजेस जंग लग जाएंगे तो वो तो कुछ टाइम में गिर जाएंगे, वो तो बहुत डेंजर है। तो हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आया Galvanisation. Galvanisation के अंदर हम एक लेयर लगा देते हैं क्रोमियम या जिंक की आयरन के ऊपर, जैसे कि हम पेंट में करते थे। So we can say that galvanisation is a process of depositing a layer of zinc on iron. जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो कि जब हमने पेंट अप्लाई करा तो जंग फिर भी लगी, लेकिन जब हम जिंक को अप्लाई करते हैं तो जंग लगने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। जब हम आयरन या फिर स्टील के ऊपर जिंक की कोटिंग करते हैं
तो जिंक खुद कुर्बान होकर आयरन को बचा लेता है।
है ना कमाल का प्रोसेस। चलो तो आपको rusting और Galvanisation समझ आ गया होगा। अब इस पे कुछ क्वेश्चन पूछ लेते हैं। Tell me whether this statement is correct और not. Iron pipes coated with zinc do not get rusted easily. क्या ये स्टेटमेंट सही है? बिल्कुल ये सही है। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Galvanisation. And the second question is only water is essential for rusting. Is it true और फॉल्स? This is false. हमें पता है कि rusting के लिए दोनों एयर और वाटर कंपलसरी है। So how many of you have given the correct answer? Let me know in the comment section. अब ये बात हुई chemical change की इन नेचुरल एनवायरनमेंट, लेकिन जो एक्सपेरिमेंट्स हम अपने Chemistry lab में करते हैं क्या वो भी एक chemical change है? तो उनमें से चलिए एक एक्टिविटी करके देख लेते हैं। इस एक्टिविटी में हम क्या करेंगे, एक टेस्ट ट्यूब में विनेगर लेंगे और फिर उसके अंदर हम बेकिंग सोडा डालेंगे। तो जैसे ही हम दोनों को मिक्स करेंगे तो इनके अंदर कोई चेंज आएगा। तो इस वीडियो में देख के बताइए कि आपको क्या चेंज दिख रहा है। हमने देखा कि जब हमने विनेगर को बेकिंग सोडा में ऐड किया तो उसके अंदर से कुछ बबल्स क्रिएट हुए और कुछ साउंड, हिसिंग साउंड क्रिएट हुई। तो ये किस वजह से क्रिएट हुई? तो चलो इसकी रिएक्शन देख लेते हैं। जब हमने विनेगर को बेकिंग सोडा में ऐड किया तो क्या क्रिएट हुआ? कार्बन डाइऑक्साइड और other substances. Which gas is produced? Carbon dioxide. और यही गैस रिस्पॉन्सिबल थी बबल्स की और हिसिंग साउंड की। मोस्ट कॉमन एग्जांपल आपने देखा होगा, जब आप कोल्ड ड्रिंक की बोतल को ओपन करते हैं तो उसमें भी आवाज़ क्रिएट होती है और उसमें भी कुछ बबल्स क्रिएट होते हैं। तो उसके अंदर भी क्या होता है? Carbon dioxide. अब हम इस कार्बन डाइऑक्साइड को वेस्ट तो नहीं जाने देंगे, अब हम इसको फिर से पास करेंगे फ्रेशली प्रिपेयर्ड लाइम वाटर से। तो अगेन कुछ नए सब्सटेंसेस क्रिएट होंगे। जैसे कि हम रिएक्शन में देख सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को हमने लाइम वाटर से पास किया तो कैल्शियम कार्बोनेट क्रिएट हो गया, साथ में वाटर भी क्रिएट हुआ, as you can see in this picture. तो आप बता सकते हो what is the nature of this activity? Yes, it is a chemical nature. And what is the reason? Because new substances are formed, right? तो इसी तरीके से हमारे सिलेबस में तीन और एक्टिविटीज़ हैं। बेहतर होगा कि आप उसे अपनी Chemistry lab में करें तो आपको अच्छे समझ आएगा। उसका मेन मोटिव यही है कि जो भी एक्सपेरिमेंट्स आप अपने Chemistry lab में करते हैं वो सब एक Chemical change है, क्योंकि हर बार कुछ नया सब्सटेंस क्रिएट होता है। चलो तो अब आपको Chemical change समझ आया, अच्छे से समझ आया। ऑल राइट, चलो तो आज हमने जो पढ़ा उसको रिवाइज कर लेते हैं। First question is explain why rusting of iron objects is faster in coastal areas than in deserts. ऐसा इसलिए है क्योंकि कोस्टल एरियाज में मॉइस्चर कंटेंट हवा में बहुत होता है, जिस वजह से rusting का प्रोसेस फास्ट हो जाता है। जब आयरन को लगातार ऑक्सीजन और वाटर मिलता रहेगा तो उसकी rusting फास्ट हो जाएगी, राइट। चलो next question is what is Galvanisation. हमने देखा depositing a layer of zinc on iron is called Galvanisation. Alright, इसमें जिंक आयरन को बचाने के लिए अपनी कुर्बानी दे देता है। Alright, so this is all about today's topic. Today we have discussed chemical change in detail. हमने देखा what is rusting, what is Galvanisation, और हमने जाना कि the experiments that we do in our chemistry lab is also a chemical change. You can self evaluate yourself at your home by answering this question. इस आंसर की मैं आपको थोड़ी सी हिंट दे देता हूँ। क्या आपको पता है कि कैंडल बर्न करने में दोनों Physical और Chemical changes प्रोसेस होते हैं? कैसे? देखो, Physical change हो रहा है कि वैक्स मेल्ट हो रही है, है ना, लेकिन सारी वैक्स तो मेल्ट नहीं होती, कुछ एवेपोरेट हो जाती है। तो जो वैक्स एवेपोरेट हो गई उसे क्या कहेंगे? Chemical change, क्योंकि उसके अंदर कुछ नया सब्सटेंस क्रिएट हुआ। उसमें क्या क्रिएट हुआ? वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपको इसी तरीके से कुछ और examples बताने हैं इसके अंदर दोनों Physical और Chemical changes प्रोसेस हो रहे हो। So this is all about today's video. Hope you have learned about physical and chemical changes. अपने नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे class7 Science का नेक्स्ट चैप्टर। तब तक के लिए keep watching Learn from Experts channel. Thank you for watching. This is Ayush Agarwal signing off.